हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका YouTube channel thesecretofinvesting में। दोस्तों, मार्केट में काफ़ी दिनों की गिरावट के बाद आज के दिन आप लोगों को अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिल रही है, लेकिन उसके बावजूद आप लोग देखेंगे कि deepak nitrite के स्टॉक में आज के दिन 6% का डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। इसके पीछे के क्या रीज़न है वो जानेंगे। अगर आप लोगों ने ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आप लोगों को यहाँ पे क्या करना चाहिए वो भी डिस्कस करेंगे, और फ्रेश एंट्री का लेने का मौका कहाँ बनता हुआ नजर आ रहा है वो भी जानने की कोशिश करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, काफ़ी कुछ सीखने को मिलने वाला है। सबसे पहले अगर हम लोग गिरावट की बात करें दोस्तों, तो कल के दिन deepak nitrite के रिजल्ट देखने को मिले और यहाँ पे नंबर्स इतने ज़्यादा खराब नहीं है। देख सकते हैं आप लोग, केवल और केवल मार्जिन्स में लगभग 9% की गिरावट आपको देखने को मिली है। और अगर हम लोग प्रॉफिट की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं 12% के आसपास का प्रॉफिट में जंप आया है, अराउंड 242 करोड़ के आसपास का कंपनी को प्रॉफिट होता हुआ नजर आया है। तो यहाँ पे इतना कुछ खराब नंबर आपको देखने को नहीं मिले हैं deepak nitrite के, क्योंकि यहाँ पे जितनी भी अच्छी कंपनियां होती हैं तो मार्केट उनसे एक्सपेक्ट करती है कि हमेशा वो कुछ अच्छा नंबर पेश करेंगी जिसमें आप लोगों को बूस्टअप देखने को मिलता है। और अगर वो डिसअपॉइंटमेंट होती है जब वो उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं कर पाती है। देख सकते हैं प्रॉफिट, ऐसा नहीं कि प्रॉफिट नहीं कमाया कंपनी ने, प्रॉफिट कमाया, लेकिन उसके बाद भी स्टॉक में काफ़ी गिरावट आई, क्योंकि यहाँ पे लोगों की एक्सपेक्टेशन काफ़ी ज़्यादा हाई होती हैं। उसके पीछे के जो रीज़न है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। The company said the operating environment was challenging, characterised by rising cost, constraint in supply of input. यहाँ पे जितने भी इनपुट्स हैं, रॉ मटेरियल्स हैं, वो काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके चलते यहाँ पे कंपनी के एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं और यहाँ पे प्रॉफिट जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन हो गया है। यही एक मेजर रीज़न है। आने वाले टाइम में ये सारी चीज़ें नॉर्मल होती हुई नजर आएंगी, तब आप लोगों को यही कंपनी बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट कमा के दिखा सकती है। हालांकि अगर यहाँ पे अगर बात करें तो दूसरे कंपनियों के मुकाबले इस कंपनी का वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा सस्ता है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो देख सकते हैं 28 का है। वहीं पे दूसरी कंपनियों की बात करें तो वो 30, 35, 40 के अराउंड ट्रेड करती हुई नजर आ रही हैं। क्लीन साइंसेस 90 प्लस आपको ट्रेड करती हुई नजर आ रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसमें आप लोगों को देखनी चाहिए कि मार्केट में अगर गिरावट होती है, कोई पैनिक सेलिंग आती है, तो आप लोगों को क्वालिटी स्टॉक्स में हमेशा एंट्री लेनी है। आप लोग देख सकते हैं स्टॉक ऐसा नहीं है, एक महीने पहले भी 2000 के लेवल पे आया था और कितना शानदार बाउंस बैक करके दिखाया था। देख सकते हैं यहाँ पे लगभग 2100 के लेवल पे ट्रेड करता हुआ स्टॉक नजर आ रहा था। उसके बाद ये तेजी देख सकते हैं, स्टॉक में लगभग 27-28% की रैली एक महीने के अंदर ही आ गई थी। वही चीज आपको वापस से होती हुई नजर आ रही है। काफी अच्छा खासा सपोर्ट आपको यहाँ पे 2100 के लेवल पे मिलता हुआ नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली स्टॉक जो है मुझको लगता है कि यहाँ पे 2000 का लेवल तो बिल्कुल ब्रीच नहीं करेगा और डेफिनेटली यहाँ से काफ़ी शार्प रैली आपको देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे आप लोगों को एक वापस से अच्छा मौका मिल रहा है खरीदारी करने का। बेझिझक होके deepak nitrite जैसे स्टॉक को 2200 के लेवल पे, 2150 के लेवल पे आप लोग उठा सकते हैं। इसके नीचे जाने की उम्मीद काफ़ी ज़्यादा कम है। और यहाँ पे आप लोगों ने ऑलरेडी बहुत बार मैंने टारगेट डिस्कस किए हैं, 2800, 2855, 3000 के टारगेट बहुत सारे ब्रोकरेज हाउसेस ने दे दिए हैं ऑलरेडी। आप लोग अगर मेरे प्रीवियस वीडियो देखेंगे तो उसमें देखने को मिलेगा कि मैंने बहुत बार H D F C security, J M financial जैसे ब्रोकरेज हाउसेस ने ऑलरेडी टारगेट सजेस्ट किए हैं और मैंने आपको बताया भी है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा मौका मिल रहा है, आप लोग खरीदारी करके चल सकते हैं। आई होप मैंने आपके सारे डाउट क्लियर करने की कोशिश की है। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पर फर्स्ट टाइम होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।